सो हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। तो UP Budget 2023 का बड़ा अपडेट सामने आ गया है। योगी सरकार 22 फरवरी को पेश करेगी बजट और आज से बजट सत्र शुरू हो रहा है। इतिहास का सबसे बड़ा बजट पेश होगा। क्या रहेगा खास जानिए इसको, क्योंकि योगी सरकार 22 फरवरी को यूपी के इतिहास में अब तक का सबसे बड़ा बजट पेश करने जा रही है। इसमें जो फोकस होने वाला है वो इंफ्रास्ट्रक्चर परियोजनाओं पर होगा, ग्लोबल इन्वेस्टर समिट पर होगा और युवाओं को लेकर भी बड़ा ऐलान होने वाला है। 7 लाख करोड़ से ज्यादा का ये बजट पेश होगा। आइए जानते हैं 10 संभावित घोषणाएं, यानी जो सरकार अपने बजट में घोषणाएं कर सकता है। 22 फरवरी को योगी सरकार यूपी के इतिहास में सबसे बड़ा बजट पेश करेगी। बजट में जहां एक तरफ 2024 में होने वाले आम चुनावों की तैयारियों की झलक होगी, वहीं संकल्प पत्र में किए गए वादों को जमीन पर उतारने के लिए भी कवायद शुरू हो चुकी है। योगी सरकार इस कवायद को इस बजट में पेश करेगी। बजट का फोकस कई सारी चीजों पर होने वाला है। 7 लाख करोड़ का बजट पेश होगा। बजट में प्रदेश में बनने वाले एक्सप्रेसवे के लिए भी बड़ी रकम का ऐलान होने की उम्मीद है। इसमें मुख्य रूप से बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे बनने वाले 2 लिंक एक्सप्रेसवे के लिए बजट व्यवस्था हो सकती है। साथ ही बलिया लिंक एक्सप्रेसवे और बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे के लिए रकम का प्रावधान होगा। अच्छा, इसके साथ ही सरकार की योजना जेवर एयरपोर्ट को 2024 के मध्य तक शुरू करने की है। कानपुर में बन रही पनकी और अलीगढ़ में हरदुआगंज पावर प्रोजेक्ट के लिए भी धन की व्यवस्था की जाएगी। अच्छा, इसके साथ ही युवाओं को स्मार्टफोन टैबलेट देने की भी बड़ी सौगात होने वाली है। संकल्प पत्र में बीजेपी ने 5 साल में 2 करोड़ युवाओं को मुफ्त स्मार्टफोन टैबलेट देने का ऐलान किया था और इस बजट में प्रदेश के करीब 40 लाख युवाओं को स्मार्टफोन टैबलेट देने की व्यवस्था शुरू हो जाएगी। सरकार स्टार्टअप शुरू करने वाले युवाओं के लिए भी मानदेय जारी करने की व्यवस्था का घोषणा कर सकता है। यानी जो युवा स्टार्टअप चालू करना चाहते हैं सरकार उनके स्टार्टअप के लिए मानदेय देगी, इसकी व्यवस्था भी शुरू होगी, इसके लिए बजट पेश होगा। उद्योगों को मिलेगा बूस्टर डोज। जी हां दोस्तों, ग्लोबल इन्वेस्टर समिट के लिए भी एमओयू साइन हुआ है। जमीन पर उतारने के लिए बजट में उद्योगों को मिलने वाली सब्सिडी की भारी भरकम रकम का आवंटन करेगी। यह रकम सरकार की अलग अलग योजनाओं के तहत सब्सिडी के रूप में उद्योगों को दी जाएगी। 2025 में प्रयागराज में होने वाले महाकुंभ की तैयारियों के लिए भी बजट आवंटन किया जाएगा। वहीं पर free gas cylinder का भी घोषणा होगी, क्योंकि यूपी सरकार बजट पेश करेगी, इसमें कई सारे ऐलान करने की घोषणा हो सकती है। 2024 के चुनाव को साधने की कोशिश रहेगी। यही कारण है कि युवाओं को लुभाने की भी कोशिश की जा रही है। किसान की नाराजगी दूर करने की भी कोशिश होगी। उत्तर प्रदेश सरकार ने चालू पेराई सत्र के लिए गन्ने का भाव पिछले पेराई सत्र पर रखा है, यानी गन्ने का ना भाव बढ़ा है ना घटा है। लेकिन आपको बता दें, राकेश टिकैत के नेतृत्व में हाल ही में मुजफ्फरनगर में 14 दिन लंबा धरना भी चला है। किसानों के लिए बजट पेश हो सकता है। वहीं महिलाओं पर भी फोकस रहेगा, क्योंकि आपको बता दें योगी सरकार ने महिलाओं के लिए कई योजनाएं चालू रखी हैं। इन योजनाओं में गर्भवती महिलाओं के लिए, लड़कियों की शादी के लिए, बुजुर्ग पेंशन के लिए, छात्राओं के स्कॉलरशिप की योजनाओं के लिए कई सारे बजट पेश होने वाले हैं। इस बजट में नई योजनाओं के साथ साथ महिलाओं की पेंशन बढ़ाने और छात्र छात्राओं को वजीफे से जुड़ी योजनाओं में पैसा बढ़ाने की उम्मीद की जा रही है। यानी आने वाले समय में बजट जो ये 22 तारीख को आने वाला है वो महिलाओं के लिए, किसान धारकों के लिए, बुजुर्ग पेंशन धारकों के लिए और साथ ही साथ युवाओं के लिए काफी ज्यादा खास होने वाला है। तो आने वाली ये संभावित घोषणाओं में देखते हैं कौन सी घोषणाएं पूरी होती हैं। आने वाले समय में सरकार राशन कार्ड धारकों को भी बड़ी सुविधा दे सकती है, यानी फूड पैकेट का राजस्थान सरकार की तरह ऐलान कर सकती है, यानी जिसमें चना, तेल, नमक या चीनी वगैरह भी दे सकती है। इन संभावित घोषणाओं के अलावा भी कई सारी घोषणाएं हो सकती हैं। वैसे आपका क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं नए अपडेट में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।